हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में ssc gd परीक्षा 2023 के लिए 50 current affairs के क्वेश्चन करने वाले हैं। एक्स्ट्रा फैक्ट्स के साथ क्वेश्चन करेंगे और इन सभी क्वेश्चन को आपको पढ़ना नहीं है, रट लेना है, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 50 करंट अफेयर के ये क्वेश्चंस लास्ट सिक्स मंथ के रहेंगे सभी के सभी क्वेश्चन, और बिल्कुल ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। तो करंट अफेयर का मस्ट वॉच वीडियो है, तो पूरा जरूर देखिएगा। ये 50 के 50 क्वेश्चन रट लीजिए एग्जाम से पहले, हूबहू क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। वीडियो को जिसने भी लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है फीफा वर्ल्ड कप 2022 का खिताब किस देश ने जीता है? बात कर लें फीफा वर्ल्ड कप 2022 की, तो इसे जीता है अर्जेंटीना ने। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। और एक्स्ट्रा फैक्ट सभी के करने वाले हैं, तो इसका एक्स्ट्रा फैक्ट देखिए, ये जो फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन हुआ था वो कतर में हुआ था। ये फीफा का फीफा वर्ल्ड कप का बाईसवां संस्करण था। अर्जेंटीना ने फीफा वर्ल्ड कप 2022 के फाइनल में फ्रांस को शूट आउट में चार दो से हराकर ये वर्ल्ड कप अपने नाम कर लिया है। अर्जेंटीना टीम के कप्तान कौन थे? लियोनेल मेसी थे। और फ्रांस टीम के कप्तान कौन थे? ह्यूगो लोरिस थे। ठीक है, एक्स्ट्रा फैक्ट सभी इंपॉर्टेंट आपको याद करने हैं, हूबहू वहां से भी क्वेश्चन आ सकता है। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय में पहली बार किस भारतीय नेता की प्रतिमा को स्थापित किया गया? तो ये किया गया है राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा को। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। फटाफट से सभी क्वेश्चन करेंगे। दिसंबर 2022 में यूएन हेडक्वार्टर में महात्मा गांधी की प्रतिमा स्थापित की गई। इस प्रतिमा का जो अनावरण है वो 14 दिसंबर 2022 को संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने किया था। यूएन महासभा के सतहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष साबा कोरोसी और भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने मिलकर किया है इस प्रतिमा का अनावरण। बात कर रहे हैं दोस्तों, यूएनओ का फुल फॉर्म क्या होता है? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। स्थापना कब हुई थी यूएनओ की? 24 अक्टूबर 1945 की को जो है ना यूएनओ की स्थापना हुई थी। 24 अक्टूबर को हर साल इसलिए यूनाइटेड नेशन दिवस मनाते हैं। यूएनओ का मुख्यालय न्यूयॉर्क अमेरिका में है। वर्तमान में महासचिव कौन है यूएनओ के? एंटोनियो गुटेरस हैं। अगला क्वेश्चन, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 कितने व्यक्तियों को प्रदान किए जाने का निर्णय लिया गया है? चार व्यक्तियों को। Option B right answer. अगला क्वेश्चन, हुरुन ग्लोबल 500 मूल्यवान कंपनियों की सूची 2022 के अनुसार दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी है? देखिए, हुरुन ग्लोबल टोटल 500 मूल्यवान कंपनियों की सूची में 2022 में तो दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी है ये अमेरिका की एप्पल कंपनी बनी है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। वहीं बात कर लें नंबर दो पे कौन सी है? नंबर दो पे है माइक्रोसॉफ्ट। अगला question, B W F world tour 2022 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है?
B W F world tour 2022 में पुरुष एकल का खिताब ये जीता विक्टर एक्सेल्सन ने। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। देखिए महिला एकल का खिताब जो है ये अकाने यामागुची ने जीता, जापान की बैडमिंटन खिलाड़ी हैं Akane Yamaguchi. B W F world tour 2022 की बात कर लें तो इसका आयोजन हुआ था थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में। बी डब्ल्यू एफ इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Badminton world federation. इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंतीस में हुई थी। मुख्यालय जो है आपको पता होगा मलेशिया के कुआलालंपुर में है। और अध्यक्ष कौन है वर्तमान में इसके बी डब्ल्यू एफ के? पॉल हेरिक होयर, ये वर्तमान में चेयरमैन हैं बी डब्ल्यू एफ के। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री कौशल को काम कार्यक्रम पी एम के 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 योजना का नाम बदलकर क्या किया गया? प्रधानमंत्री कौशल को काम कार्यक्रम पी एम ट्रिपल के योजना का जो नाम बदलकर जो है प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन योजना कर दिया गया है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस जो इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे है ये कब मनाया जाता है? तो ये 18 दिसंबर को मनाया जाता है। Option C right answer. इस बार इसका थीम क्या रखा गया है? प्रवासियों को प्राथमिक स्वास्थ्य देखभाल में एकीकृत करना, ये इसका थीम है इस बार का। अगला क्वेश्चन है, विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2022 के अनुसार खुशहाल देशों की सूची में भारत को कौन सा स्थान मिला है? भारत को इस बार मिला है 136वां स्थान। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। डिटेल देखते हैं। विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 में 146 देशों को स्थान दिया गया है। इसमें भारत ने 146 में से 136वां स्थान हासिल किया है। विश्व खुशहाली सूचकांक में जीडीपी लेवल, जीवन प्रत्याशा, जीवन विकल्प चुनने की आज़ादी, उदारता और भ्रष्टाचार की धारणा जैसे कि कारकों पर रैंक दी जाती है। संयुक्त राष्ट्र के वापिस, वार, वार्षिक सूचकांक में फिनलैंड पाँचवें साल भी दुनिया का सबसे खुशहाल देश चुना गया। वहीं अफगानिस्तान सबसे नाखुश देश चुना गया है। फिर से टॉप तीन देश कौन से हैं? फिनलैंड, डेनमार्क, आइसलैंड। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय सेना ने किस देश की सेना के बीच सूर्य किरण का जो सोलहवां संस्करण है वो सैन्य अभ्यास का आयोजन किया है? तो आपको पता होगा मैंने कुछ दिन पहले ये क्वेश्चन करवाया था। जो सूर्य किरण सैन्य अभ्यास है ये भारत और नेपाल देश के बीच में होता है और इस बार इसका सोलहवां संस्करण हुआ है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस इंटरनेशनल ह्यूमन जो सॉलिडेरिटी डे है वो कब मनाते हैं? तो देखिए जो अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस है ना ये 20 दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। और ये तो हो गया अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे जो कि 20 दिसंबर पे मनाया जाता है। पर अगर बात कर लें राष्ट्रीय एकता दिवस, जो राष्ट्रीय स्तर पे एकता दिवस है ये 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। दोनों अलग-अलग हैं। अगला क्वेश्चन, किस वर्ष तक सबके लिए आवास मुहैया कराने का लक्ष्य रखा गया है? पहले दोस्तों इसे 2022 तक रखा गया था इसका लक्ष्य, पर अब दो साल और बढ़ाकर इसका जो लक्ष्य है ना 2024 तक कर दिया गया है। सबके लिए आवास मुहैया कराने का लक्ष्य 2024 किया गया है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2022 की मेजबानी किस देश ने की है? ये की है ऑस्ट्रेलिया देश ने। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। इसको डिटेल में समझते हैं। आयोजन स्थल ऑस्ट्रेलिया रहा 16 अक्टूबर से 13 नवंबर 2022 तक। संस्करण था ये ICC men's T twenty world cup का आठवां संस्करण था। विजेता रहा इंग्लैंड, दूसरी बार जीता है इंग्लैंड ने ये वर्ल्ड कप। पाकिस्तान को फाइनल में पाँच विकेट से हराकर, इसलिए उप विजेता कौन रहेगा? पाकिस्तान। और इस वर्ल्ड कप में हमारी भारतीय टीम जो है ना सेमीफाइनल तक पहुंच पाई थी। सेमीफाइनल में इंग्लैंड टीम ने भारतीय टीम को हराया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन, किस वर्ष तक एच I V AIDS को खत्म करने का लक्ष्य रखा गया है? एच I V AIDS को खत्म करने का लक्ष्य 2030 तक रखा गया है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? भारत के छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं Pranav Anand ji. Option C right answer होगा। अगला क्वेश्चन, पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा? ये मध्य प्रदेश करेगा। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में पदक तालिका में शीर्ष स्थान किस देश ने प्राप्त किया? राष्ट्रमंडल खेल 2022 में पदक तालिका में जो शीर्ष स्थान है ये प्राप्त किया है ऑस्ट्रेलिया ने। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। इसका एक्स्ट्रा फैक्ट देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इसका जो है ना बाईसवां संस्करण था इस बार। आयोजन स्थल कहाँ पे है? बर्मिंघम इंग्लैंड में इसका आयोजन किया गया था 28 जुलाई से 8 अगस्त 2022 के बीच में। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में जो शीर्ष स्थान है वो ऑस्ट्रेलिया का रहा। ऑस्ट्रेलिया ने कुल 178 पदक जीते, जिसमें गोल्ड सड़सठ, सिल्वर संतावन और ब्रॉन्ज चौपन थे। पदक तालिका में ये शीर्ष स्थान प्राप्त किया है ऑस्ट्रेलिया ने। इंग्लैंड दूसरे स्थान पे था एक सौ छिहत्तर पदक के साथ, और कनाडा जो है वो तीसरे नंबर पे था 92 के साथ, और भारत जो है हमारा ये चौथे स्थान पे था। इसमें इकसठ पदक थे भारत के पास, इसमें गोल्ड 22 हैं, सिल्वर 16 हैं, ब्रॉन्ज 23 हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए पहला पदक किसने जीता? राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए जो पहला पदक है ये संकेत सरगर ने जीता था। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। एक्स्ट्रा फैक्ट देखिए, पहला पदक जो रजत पदक आया था भारत के लिए सिल्वर, ये संकेत सरगर लेकर आए थे और ये वेट लिफ्टिंग में इन्होंने जीता था। पुरुषों की 55 किलोग्राम प्रतिस्पर्धा में इन्होंने जीता था। जो पहला स्वर्ण पदक जीता गया था भारत के द्वारा वो मीराबाई चानू ने जीता था। ये भी वेट लिफ्टिंग में आया था और ये उनचास किलोग्राम भार वर्ग प्रतिस्पर्धा में आया था। पहला जो कांस्य पदक जीता भारत के लिए वो गुरुराज पुजारी ने जीता एथलीट में। ठीक है, अगला क्वेश्चन, फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी संयुक्त रूप से किन दो देशों को प्रदान की गई है? तो महिला जो फीफा महिला विश्व कप 2023 की मेजबानी है संयुक्त रूप से ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड करेगा। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश को गैर नाटो सहयोगी देश का दर्जा देने की घोषणा संयुक्त राज्य अमेरिका ने दे दिया है?
गैर नाटो सहयोगी देश का जो दर्जा है ये देने की घोषणा की गई है संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा कतर देश को। Option D right answer. अगला क्वेश्चन है, किस अभ्यारण्य को हाल ही में भारत का पहला चीता अभ्यारण्य नामित किया गया है? तो ये किया गया है कूनो पाल, पालपुर वन्यजीव अभ्यारण्य को, और ये कहाँ पे स्थित है? ये आपका मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन, शून्य अभियान जो हाल ही में खबरों में रहा, इसका लक्ष्य क्या है? शून्य अभियान जो है ये हाल ही में खबरों में रहा था, इसका लक्ष्य है ईवी का उपयोग करके वायु प्रदूषण को कम करना। यहाँ पे ईवी क्या है? इलेक्ट्रिक व्हीकल है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, भारत की पहली फॉरेस्ट्री यूनिवर्सिटी यानी कि वानिकी विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित की जाएगी? तो ये की जाएगी तेलंगाना में। अब यहाँ पे तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में ये स्थापित होगी। ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला question, ICC cricket world cup 2023 का आयोजन किस देश में होगा? पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 50 ओवर का जो है ये 2023 में भारत देश में आयोजित होगा। ऑप्शन ए राइट आंसर है। आईसीसी का फुल फॉर्म है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल। इसकी स्थापना 15 जून 1909 को की गई थी। मुख्यालय कहाँ पे है? दुबई, संयुक्त अरब अमीरात में है। वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? ग्रेग बार्कले न्यूजीलैंड के हैं। वर्तमान में सीईओ कौन है? जोफ एलार्डिस हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2022 ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में भारत का रैंक कौन सा रहा? 107वां रहा। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, वैश्विक शांति सूचकांक 2022 ग्लोबल पीस इंडेक्स 2022 में भारत किस स्थान पे रहा? 135वें पे। ऑप्शन यहाँ पे बी आपका जो है ना वो राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखिए इसका, इसमें दोस्तों देखिए आपको बता दूं मैं, ये जो है ना institute for economics and peace New York America द्वारा जारी वैश्विक शांति सूचकांक 2022 के अनुसार भारत एक देशों में 135वें स्थान पर पहुंच गया है। इस सूचकांक के अनुसार अफगानिस्तान लगातार पांचवें वर्ष सबसे कम शांतिपूर्ण देश रहा है। सूचकांक में जो टॉप तीन देश हैं वो आइसलैंड, न्यूजीलैंड और आयरलैंड हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में जो है ना आपको बताना है कि कौन सा भारत का रैंक रहा। CCPI climate change performance index 2023 में भारत जो है ये आठवें नंबर पे रहा है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। एक्स्ट्रा फैक्ट देख लेते हैं इसका। जर्मन वॉच और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 जारी किया गया है। यह इंडेक्स इस आधार पर तैयार किया जाता है कि किस देश के, किस देश ने खतरनाक जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए क्या कदम उठाए हैं। देशों की स्थिति की बात कर ले तो इस वर्ष तिरसठ देशों में भारत आठवें स्थान पर रहा है। इस रिपोर्ट में पहले तीन स्थान खाली रखे गए हैं क्योंकि किसी भी देश ने सूचकांक की सभी श्रेणियों में इतना बेहतर प्रदर्शन नहीं किया कि उन्हें पहले तीन स्थान पर जगह दी जाए, इसलिए तीनों स्थान जो है वो पहले खाली रखे गए हैं।
चौथे स्थान पे डेनमार्क है, पाँचवें पे स्वीडन, छठे पे चिली और आखिरी स्थान जो मिला है तिरसठवां वो ईरान को मिला है। अगला क्वेश्चन, राजू श्रीवास्तव का निधन सितंबर 2022 में हो गया, वह इनमें से क्या थे? राजू श्रीवास्तव जी का निधन सितंबर 2022 में हो गया, वो एक कॉमेडियन और अभिनेता थे। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के सबसे लंबे रबर बांध जिसका नाम रखा गया है गयाजी बांध का उद्घाटन किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? तो ये किया गया है बिहार राज्य में। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा और नीतीश कुमार जी वर्तमान में बिहार के सीएम हैं। अगला क्वेश्चन, भारत का पहला निजी रॉकेट विक्रम एस कहाँ से लॉन्च किया गया? भारत का पहला निजी रॉकेट विक्रम एस जो है ये आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया गया है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। बात कर लेते हैं इसकी तो कि ये जो है ना भारत का पहला निजी रॉकेट विक्रम जो एस एट एस है ना, ये 18 नवंबर को सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया गया। यह rocket startup Skyroot Aerospace private limited द्वारा विकसित किया गया है। ये लाइन अंडरलाइन कर लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 में जो है ना भारत किस स्थान पर रहा? इसमें भारत तिरालीसवें नंबर पर रहा है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2022 की बात करें तो 55 देशों में तिरालीसवें स्थान पर रहा है भारत। ये इसका नौवां संस्करण था। इस रिपोर्ट में पिछले 10 वर्षों के आंकड़ों को प्रस्तुत किया गया। यह index US chamber of commerce के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर के द्वारा जारी किया गया है। इस सूचकांक में टॉप तीन देश कौन से हैं? नंबर वन पे है संयुक्त राज्य अमेरिका, दो नंबर पे है यूनाइटेड किंगडम, तीन नंबर पे है जर्मनी। अगला क्वेश्चन देखिए, वैश्विक लैंगिक अंतराल सूचकांक 2022 ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022 में भारत विश्व में कौन से स्थान पर रहा है? इसमें भारत 135वें पर रहा है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। सभी इंडेक्स करना बहुत जरूरी है आपके लिए, एक इंडेक्स जरूर आएगा आपके पेपर में। देखिए हाल ही में विश्व आर्थिक मंच डब्ल्यू ई एफ ने जो है ना ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022 जारी किया है। इसमें कुल 146 देशों में भारत को 135वां स्थान मिला है। इस सूचकांक में टॉप तीन देश कौन से हैं? आइसलैंड, फिनलैंड और नॉर्वे। अगला क्वेश्चन देखिए, अक्टूबर 2022 में बीसीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये रोजर बिनी बने हैं। इन्होंने किनको रिप्लेस किया है? इन्होंने सौरव गांगुली को रिप्लेस किया है। भारत क्रिकेट टीम के पुरुष क्रिकेट टीम के हेड कोच कौन है? राहुल द्रविड़ है, ध्यान रखिएगा। देखिए बीसीसीआई की बात कर लेते हैं। भारत में क्रिकेट मैच बीसीसीआई रेगुलेट करता है। इसका फुल फॉर्म क्या है? Board of control for cricket in India. भारतीय क्रिकेट नियंत्रण बोर्ड, इसकी स्थापना 1928 में हुई थी। मुख्यालय मुंबई में है। अध्यक्ष वर्तमान में रोजर बिनी है। सचिव कौन है? जैसा है। अगला question, FICCI federation of Indian chambers of commerce and industry का नया अध्यक्ष किसे चुना गया? ये सुब्रकांत पांडा जी को चुना गया है। इन्होंने संजीव मेहता को रिप्लेस किया है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा।
फीकी की बात कर लें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई थी, मुख्यालय नई दिल्ली में है। नए अध्यक्ष बने हैं सुब्रकांत पांडा जी और नए महानिदेशक बने हैं अरुण चावला जी। अगला क्वेश्चन, भारत के नए चुनाव आयुक्त इलेक्शन कमिश्नर कौन बने हैं? तो ये अरुण गोयल जी बने हैं। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा और ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। दोस्तों, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी, इसलिए 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। प्रथम चुनाव आयुक्त जो थे वो सुकुमार सेन जी थे। चुनाव आयोग में तीन सदस्यीय होता है, एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो चुनाव आयुक्त होते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार जी हैं, पच्चीसवें हैं ये। और पहले चुनाव आयुक्त हैं अनूप चंद्र पांडे और दूसरे हैं चुनाव आयुक्त अरुण गोयल जी। और मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार जी, जो कि पच्चीसवें हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, शहरी गरीबों के लिए देश की पहली रोजगार गारंटी योजना इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना किस राज्य ने शुरू किया? तो ये किया है राजस्थान राज्य ने। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय को हाल ही में नेपाल सेना के जनरल मानस पद से सम्मानित किया गया है? तो ये किया गया है भारतीय थल सेना के जो अध्यक्ष हैं मनोज पांडे जी, इनको सम्मानित किया गया है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने राजपथ और सेंट्रल विस्टा लोन दिल्ली का नाम बदलकर नया नाम क्या रखने की घोषणा की है? तो नया नाम रखने की घोषणा की है Kartavya Path. Option C right answer होगा। अगला question, Formula One race Dutch Grand Prix 2022 का खिताब किसने जीता? तो ये मैक्स वेरेस्टपन ने जीता है, जो कि नीदरलैंड के एक रेसर हैं। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान में रामसर साइट्स की संख्या कितनी हो गई है? अब ये बढ़कर हो गई है 75। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। इसका डिटेल आपको बताता हूँ। 2 फरवरी 2022 को दो नए क्षेत्रों को शामिल किया गया, जिससे रामसर साइट्स की संख्या बढ़कर हुई थी उनचास। ये कौन कौन से थे? गुजरात के खिजड़िया वन्यजीव अभ्यारण्य और उत्तर प्रदेश के बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य को। जुलाई 2022 में भारत में फिर से पाँच नए रामसर स्थल शामिल किए गए, जिससे भारत में रामसर स्थलों की संख्या चौपन से बढ़कर चौंसठ हो गई। तीन अगस्त 2022 को भारत के 10 नए आर्द्र भूमि स्थलों को रामसर स्थल का दर्जा दिया गया, जिससे भारत में रामसर स्थलों की संख्या चौपन से बढ़कर चौंसठ हो गई। तेरह अगस्त 2022 को भारत में 11 नए आर्द्र भूमि स्थलों को रामसर स्थल का दर्जा दिया गया और जिससे भारत में रामसर स्थलों की संख्या बढ़कर चौंसठ से वर्तमान में 75 पचहत्तर हो गई है। अगला क्वेश्चन, यूएस ओपन 2022 टेनिस चैंपियनशिप में पुरुष एकल गेम्स मेंस सिंगल का खिताब किसने जीता? तो ये जीता कार्लोस एल्कारेज ने। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। देखिए यूएस ओपन 2022 की बात कर लें तो चैंपियनशिप का आयोजन 23 अगस्त से 12 सितंबर 2022 के बीच में हुआ न्यूयॉर्क अमेरिका में। इस चैंपियनशिप में पुरुष एकल का खिताब स्पेन के कार्लोस एल्कारोज एल्कारेज ने जीता। वहीं जो महिला एकल का खिताब है ये पोलैंड की ईगा स्वियातेक ने जीता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? इसका नाम चेंज करके शहीद भगत सिंह है इंटरनेशनल एयरपोर्ट किया गया है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में लगातार तीन स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय फ्री स्टाइल पहलवान कौन बने हैं? ये रवि कुमार दहिया बने हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में देश का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार जो है वो स्थापित किया गया? तो ये सिक्किम में स्थापित हुआ है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस देश के कृत्रिम सूरज ने 17 मिनट तक 7 करोड़ डिग्री सेल्सियस ऊर्जा निकालकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो ये चाइना ने बनाया है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, स्विस ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब किस भारतीय खिलाड़ी ने जीता? तो ये जीता है भारतीय खिलाड़ी पीवी सिंधु ने। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के पहले ओपन रॉक संग्रहालय, ओपन रॉक म्यूजियम का उद्घाटन कहाँ हुआ है? ये हैदराबाद में हुआ है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022-23 की मेजबानी कौन सा राज्य कर रहा है? मध्य प्रदेश करेगा। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पशुओं के अधिकार के लिए लड़ने वाला संगठन पेटा, पेटा इंडिया ने किसे person of the year award 2021 के लिए चुना है? तो ये चुना है अभिनेत्री आलिया भट्ट को। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। 2022 का जो पेटा अवार्ड है वो भी, उसकी भी घोषणा हो गई है, वो दिया जाएगा अभिनेत्री सोनाक्षी सिन्हा को। अगला क्वेश्चन देखिए, उससे पहले पेटा क्या है? People for ethical treatment of animals. इसकी स्थापना 1980 में हुई थी, इसका हेडक्वार्टर अमेरिका में है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ई विधान एप्लीकेशन कार्यक्रम के माध्यम से पेपरलेस मोड में विधानसभा सत्र आयोजित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? नागालैंड बना है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन, मानव अधिकार दिवस ह्यूमन राइट्स डे कब मनाया जाता है? इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। ये आज का होमवर्क क्वेश्चन है, जिनको भी पता है कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।